हेलो फ्रेंड्स मैरेखा मेरे किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे तीन तरीके के रायते पहला हम बीठूट का बनाएंगे इसके लिए मैंने एक बाउल ले लिया है और एक कटोरी दही दही को इस बाउल में डाल दे और एक भी तूट को मैंने अच्छे से दो कर ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है इसको भी इसी में आड़ कर लें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें थोड़ा पानी आड़ करूँगी मुझे ये थोड़ा थेक लग रहा है यह अच्छे से मिक्स हो गया है अब इसमें मैं आड़ करूंगी नमक, स्वात के नुसार, काला नमक, चाट मसाला, चाट मसाले में भी नमक होता है इसलिए नमक थोड़ा कम ही यूज़ करें, कारे मेच का पाउडर, और इसे अच्छे से मिक्स कर लें मिक्स करने के बाद इसमें हम तड़का लगाएंगे, तड़का लगाने के लिए मैंने लिया है एक तड़का पैन और गैस को आउन कर लिया है, अब इसमें डालूंगे वे वन टी स्पून रिफाइन ओयल, जैसे ही गरम हो जाए इसमें डालेंगे हम ड्राइ, हेंग, करीपत्ता, इस तड़की को हम रायते के उपर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लें, मिक्स करने के बाद इसे हम एक सर्विंग बॉल में निकाल लेंगे, गानिशिंग के लिए मैंने लिया है करे लेज, काले मेर्स पौडर, बीटूट ग्रेट किया हुआ, यह हमारा बीटूट रायता बन कर तेयार है, अब हम गीए का रायता बनाएंगे, इसके लिए मैंने एक कटोरी दही ले लिया है, इसे मैं एक पाउल में निकालूंगी, और इसे अच्छे से फेट ले, दही को अच्छे से फेटनी के बाद, इसे हम साइट में रख देंगे, मैंने एक किया लिया था छोटा, उसको दोकर ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है, इसे हम पहले उबालेंगे, इसमें आड़ करेंगे एक ग्लास पानी गीए को उबालने के लिए, गैस को आन कर ले और इसे ढख कर हमें पांच मिनट तक इसे पकाना है पांच मिनट हो गए हैं हम इस एक बार चेक कर लेते हैं गी है हमारा पक गिया है गैस को हम बन कर दें और इसे हम एक छन्नी में निकालेंगे छन्नी में निकालने के बाद इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे दही में आइट करेंगे नमक, स्वात के अनुसार, चाट मसाला, काला नमक, हरी मिर्च का पेस्ट ये एकदम ऑप्शनल है आप चाहे तो रेट चिली पॉडर या काली मिर्च का पॉडर भी यूज़ कर सकते हैं बारी कटा हुआ हरा धनिया पोधीना आप चाहे तो पोधीने का पॉडर भी यूज़ कर सकते हैं अब इसमें हम एट करेंगे घिया जो ह इसको किस तरीके का रायता रजाए, पतला चाहि 주세요, यह गाड़ा यह मुझे गाड़ा लगा, तो इसमें थोड़ा पाने में आर्ट करूंगी, इसे एक बार Ein O 미क्स कर लें, रायते में दड़का लगाएंगे, दड़का लगाने के लिए माने एक दड़का पैन ले लिया, gas को on कर ले और 2 tbsp मैं इसमें refine oil डालूँगी और इसे अच्छे से गरम कर ले तिल अच्छे से गरम होने के बाद इसमें हम डालेंगे राई हेंग curry लेज अब इसमें हम आट करेंगे बारी कटी हुई ब्याज और इसे हमें light pink होने तक इसे बहुनना है प्याज हमारे अच्छी से बुन गई है अब इसे हम रायते के पर इस तरीके से डाल देंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसे हम एक सर्विंग बॉल में निकालेंगे गार्निशिंग के लिए मैंने लिया है भूना हुआ जीरा पाउडर और कुछ करे लेवस और बोधीना पत्ती इस सरीके से हम रायते को गार्निश करेंगे हमारा घी एक रायता बनकर तयार है अब हम बनाएंगे बत्तुए कर रायता एक कटोरी दही लिया है इसको एक बर्तन में निकालेंगे इसे अच्छे से फेट लें दही को अच्छे से फेटने की बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी आइट करूंगी यह मैंने एक कटोरी बत्तुए लिया है इसको हम उबलने के लिए रखेंगे यह मैंने पहले अच्छे से दो लिया था इसे अच्छे से साफ कर लिया है इसमें हम एट करेंगे एक ग्लास पानी और एक हारी मिर्च यह आप्शनल है गैस को ओन कर ले और इसको हम ढखकर पाँच मिनट तक लिए पकाएंगे यह मैंनक तीन लिए है लेसन के लिए और आधी प्याज इसको हम बारिक बारिक काट लेंगे इस तरीके से लेसन और प्याज बारिक बारिक मैंने काट लिया है इसे हम एक साइड में रख देंगे पाँच मिनट हो गए हमारे बत्वे को पकते हुए एक बार चेक कर लें यह हमारा बत्व अच्छे से पक गया है हम इसे एक छन्नी में निकाल लेंगे बत्वे ठंडा हो जाने के बाद हम इसे मिक्सी जार में डालकर इसका पेस्ट बना लेंगे बत्वे का पेस्ट बन कर तयार है बत्वे के पेस्ट को हम दई में आड़ करेंगे बत्वे और दई को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे mix करने के बाद इसमें हम add करेंगे काला नमक, सफेध नमक, चांट मसाला, ध्यान रखी इसमें नमक उता इसलिए नमक थोड़ा ही यूज करें और इसे अच्छे से mix कर लें विक्स करने के बाद इसमें हम तड़का लगाएंगे मैंने एक तड़का पहल ले लिया है गैट को कर लिया है और इसमें मैंने डाला है वन टीस्पून रिफाइंड ओल अब इसमें हम डालेंगे जीरा जीरा आप भुना हुआ जीरा भी यूज़ कर सकते है राई हिंग बारी कटा हुआ लैसुन और प्याज इसको हमें अच्छे से भूना है क्योंकि इसमें लैसुन है इसे हमें अच्छे से भूना है यह अच्छे से कलर आ गिया है इसे हम रायते में डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद इसे हम एक सर्विंग बाउल मी निकालेंगे गार्निशिंग के लिए मैंने लिया है रेट शिली पौडर और तीन बथवा पत्ति इस तरीके से हम इसको गार्निशिंग देंगे हमारा बथवे करायता भी बनकर तैयार है रायती की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो प्लेज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ